नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा बेस है। बेस के बारे में जो हम लोग को पढ़ना है, क्षार जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, बेसेज जो होते हैं ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं जो बीटर इन टेस्ट होते हैं, कड़वे होते हैं स्वाद में, और soapy to touch. Soapy to touch का मतलब होता है ना, टच करने पे जो है ना मुलायम लगते हैं, स्लिपरी लगते हैं। इसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि द सब्सटेंसेज, दो substances that give hydroxide ion और hydroxyl ion in their aqueous solution are called bases. कह रहा है कि आरहेनियस के द्वारा, आरहेनियस के थ्योरी के द्वारा जो है ना बेस का भी डिफिनेशन दिया गया है। तो ये ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं जो हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं या हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, उसी को क्या बोला जाता है, बेस कहा जाता है। ठीक है, देखिए यहाँ जैसे मैं एन ए ओ एच जो है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो है क्या है, वाटर में जो है डिजोल्व करके एन ए प्लस, ठीक है, और ओ एच माइनस यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन या इसको हम लोग हाइड्रोक्सिल आयन बोलते हैं, ये देता है। तो इसलिए इसको जो है ना एन ए ओ एच को क्या बोला जाता है, बेस कहा जाता है। वैसे ही पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो है ये वाटर में क्या करता है, डिजोल्व करके जो है के प्लस पोटेशियम आयन और क्या करता है, हाइड्रोक्सिल आयन जो है यहाँ पे देता है, इसलिए इसको भी क्या कहा जाता है, बेस कहा जाता है। इसके बाद एक नेक्स्ट टॉपिक है अल्कलीज क्या होते हैं। देखिए यहाँ पे तो वाटर में जो सोलुबल बेसेज होते हैं, ऐसे बेसेज जो वाटर सोलुबल होते हैं, वाटर में घुल जाते हैं, उसको क्या कहा जाता है, अल्कलीज कहा जाता है। ऐसे बेसेज जो वाटर सोलुबल होते हैं उसको जो है क्या कहा जाता है, अल्कलीज। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक बात और लिखा हुआ है कि ऑल अल्कलीज आर बेसेज, सारे के सारे अल्कलीज जो है ना बेसेज होते हैं, लेकिन सारे के सारे बेसेज जो होते हैं वो अल्कलीज नहीं होते हैं। सारे के सारे बेसेज जो होते हैं ना वो वाटर सोलुबल नहीं होते हैं। जैसे एग्जांपल में ये दिया हुआ है कि ये सब अल्कलीज हैं, potassium hydroxide, N A O H, sodium hydroxide, इसको सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि इसको जो है हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पढ़ते हैं, इसको, इसका जो है ना केमिकल नेम है। तो और लेकिन ये सब जो है ना ये, ये सब क्या है, अल्कलीज हैं, लेकिन ये सब जो है ना अल्कलीज नहीं है, ये वाटर सोलुबल जो है नहीं होता है। इसको हम लोग जो है ना फेरिक हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। इसको क्या बोला जाता है, फेरिक हाइड्रो ऑक्साइड। ठीक है, इसको जो बोला जाता है क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड, क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड। ठीक है, तो बेसेज और अल्कलीज जो है यही होता है। यहाँ पे देखिए एक, एक बात और है कि जैसे जितने भी बेसेज जो होता है ना वो मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं या मेटालिक हाइड्रो ऑक्साइड्स होते हैं। ठीक है, ऐसे कंपाउंड्स जो, ऐसे बोल सकते हैं, ऐसे कंपाउंड्स मेटालिक, ऐसे कंपाउंड्स जो मेटालिक हाइड्रोक्साइड होते हैं या मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं जो रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर देते हैं। ठीक है, एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर देते हैं। जैसे एन ए टू ओ जो है ये जो है क्या है, एक मेटालिक ऑक्साइड है, और एन ए ओ एच जो है क्या है, मेटालिक हाइड्रोक्साइड है। ये दोनों जो है ना बेसिक इन नेचर होते हैं, दोनों जो है क्या है, बेसिक इन नेचर होते हैं। ये दोनों के दोनों जो है ना एसिड से रिएक्ट करके क्या देते हैं, सॉल्ट और वाटर देते हैं। तो इसी को जो है क्या बोला जाता है, बेस कहा जाता है। ऐसे कंपाउंड्स या ऐसे बोल सकते हैं ऐसे मेटालिक हाइड्रोक्साइड या मेटालिक ऑक्साइड जो एसिड से रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर देते हैं, उसी को जो है क्या बोला जाता है, बेस कहा जाता है। ये भी जो है बेस का जो है ना एक सिंपल सा डेफिनेशन है। और आपको पता है कि मेटालिक ऑक्साइड्स जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं, वो जो है ना वाटर में, जैसे एन ए टू ओ जो है ना ये वाटर में डिजोल्व करके ये क्या देता है, बेस देता है, एन ए ओ एच देता है। वैसे ही सी ए ओ जो है कैल्शियम ऑक्साइड जो है ये वाटर में डिजोल्व करके क्या देता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस देता है। वैसे ही एम जी ओ जो है, मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है, मैग्नीशियम क्या है, एक प्रकार का मेटल है, एक प्रकार का ये मेटालिक ऑक्साइड है, तो ये वाटर में डिजॉल्व करके क्या देता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड नाम का बेस देता है, ठीक है। इसको हम लोग मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को, तो इसको जो है याद रखिएगा। तो ये जो है ना जितने भी मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं, they all are basic in nature, they dissolve in water to give base, okay. हम लोगों को जो है क्लासिफिकेशन ऑफ बेस के बारे में जो है पढ़ना है। देखिए आप क्या कह रहे हैं, तो स्ट्रेंथ के आधार पे जो है, ठीक है, डिसोसिएशन के आधार पे पार्शियल डिसोसिएशन होता है कि कंप्लीट डिसोसिएशन होता है, इसके आधार पे, या पार्शियल आयनाइजेशन होता है कि कंप्लीट आयनाइजेशन होता है, इसके आधार पे बेसेज को जो है दो भागों में क्लासीफाई किया जाता है। जिस, जो बेस वाटर में डिजॉल्व होकर के जो है ना कंप्लीटली आयनाइज हो जाते हैं, कंप्लीटली जो है ना अपने हाइड्रोजन हाइड्रोक्सिल आयन को जो है ना गिव आउट कर देते हैं, उसको जो है बोला जाता है स्ट्रॉन्ग बेस। जैसे एग्जांपल में इसमें आ जाता है के ओ एच, ठीक है, एन ए ओ एच, इसको जो है याद रखिएगा। इसके बाद से जो बेसेज पार्शियली आयनाइज होते हैं, जैसे में बेरियम हाइड्रोक्साइड जो है ये पार्शियल, पार्शियली आयनाइज होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी क्या करता है, पार्शियली आयनाइज होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी क्या करता है, पार्शियली आयनाइज हो जाता है, ठीक है। तो इसको जो है कहा जाता है क्या, वीक बेस है, जिसका पार्शियल आयनाइजेशन होता है वाटर के अंदर, उसको बोला जाता है वीक बेस। पार्शियल का मतलब होता है आंशिक रूप से, स्मॉल अमाउंट में जो है ऐसे बोल सकते हैं, या सिंगल, अ, ऐसे बोल सकते हैं हाइड्रोक्सिल आयन जो है क्या करते हैं, वो डिसोशिएट करते हैं, इसके वजह से जो है इसको बोला जाता है वीक बेस। और जो कंप्लीट कर देते हैं उसको जो है स्ट्रॉन्ग बेस कहा जाता है। कंसंट्रेशन के आधार पे, अमाउंट ऑफ बेस के आधार पे जो है इनको दो भागों में क्लासीफाई किया गया, एक है कंसंट्रेटेड बेस और एक होता है डाइल्यूट बेस। जिस इस बेसिक सॉल्यूशन में अमाउंट ऑफ बेस जो होता है मोर होता है, amount of base is more than amount of, amount of water, उसी को क्या बोला जाता है, उस तरह के बेसिक सॉल्यूशन को जो है क्या बोला जाता है, कंसंट्रेटेड बेस। और जिस बेसिक सॉल्यूशन में अमाउंट ऑफ वाटर जो होता है वो मोर देन अमाउंट ऑफ, वो मोर देन अमाउंट ऑफ क्या होता है, बेस होता है, उसी को क्या बोला जाता है, डाइल्यूट एसिड, डाइल्यूट जो है बेस कहा जाता है। तो डाइल्यूट बेस जो है ना लेस कोरोसिव होता है और कंसंट्रेटेड बेस क्या होता है, मोर कोरोसिव होते हैं, ये ज़्यादा जो है ना हार्मफुल होते हैं, बेस भी जो है ना बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। इसके बाद से एसिडिटी के आधार पे, एसिडिटी बोला जाता है number of replaceable hydroxide ions. कह रहा है किसी बेस के अंदर जो है कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप के, अ, ऐसे बोल सकते हैं कि आयंस जो है या एटम्स जो है मौजूद हैं, उसी को जो है क्या बोला जाता है, number, number of replaceable hydroxyl ions बोला जाता है, उसको बोला जाता है क्या, acidity. Number of replaceable hydroxide ions जो मौजूद होते हैं किसी बेस के अंदर, उसको बोला जाता है एसिडिटी। आपको बताया गया था कि बेस का जो है एसिडिटी होता है, एसिडिटी होता है और एसिड का जो है ना बेसिसिटी होता है। तो मोनोबेसिक वो बेसेज होते हैं जिसमें जो है ना सिंगल हाइड्रोक्साइड आयन होता है, ठीक है। और जैसे मैं एग्जांपल में एक और आ गया एन ए ओ एच, ये सब जो है ना सिंगल जो है ना हाइड्रोक्साइड आयंस जो है ना क्या करते हैं अपने अंदर से, या इसके अंदर इनके अंदर जो है ना सिंगल हाइड्रोक्साइड आयन जो है मौजूद होता है, इसलिए इसको बोला जाता है क्या, मोनो एसिडिक बेस। और डाई एसिडिक बेस बोला जाता है, जैसे मैं एग्जांपल में एम जी ओ एच का होल ट्वाइस, इसमें जो है ना दो हाइड्रोक्साइड क्या आयंस जो है मौजूद है। वैसे ही कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे सी ओ एच का होल ट्वाइस, इसमें भी दो हैं। वैसे ही बेरियम हाइड्रोक्साइड की बात करेंगे बी ओ एच का होल ट्वाइस, इसमें भी क्या है, दो हैं। तो इसको बोला जाता है क्या, डाई एसिडिक बेस। वैसे ही जो आयरन का बात करेंगे, आयरन या ऐसे बोल सकते हैं फेरिक हाइड्रोक्साइड का, तो एफ ई ओ एच का होल थ्राइस, ठीक है, या ए एल ओ एच का होल थ्राइस, ये सब जो बेसेज होते हैं इसमें जो है ना तीन हाइड्रोक्साइड आयंस होते हैं, इसलिए इसको जो है ना ट्राई एसिडिक बेस कहा जाता है। तो ये एसिडिटी के आधार पे जो है ना तीन तरह के होते हैं। मोनो एसिडिक में सिंगल जो हाइड्रोक्साइड आयन होता है, और डाई एसिडिक में जो है दो हाइड्रोक्साइड आयंस होते हैं, और ट्राई एसिडिक में जो है ना तीन होते हैं। इसमें जो है ना ट्राई, डाई और मोनो, मोनो का मतलब होता है सिंगल, इससे, इसी से आपको जो है पता चल जाएगा ये किस तरह के जो है ना एसिडिक बेस जो है हैं, ठीक है।